देख रहे हैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से शुरू कर रहे हैं नम्रीत राना पर फिर से हंगामा हो सकता है उनके घर पर फिर से बुल्डो ज़र चल सकता है अब आप ये सोच रहे होंगे कि दरसल पुरा मामला क्या है और क्यूं भाई ये सब फिर से हनुमान चालीसा ये फिर उनके घर पर बुल्डो ज़र चल सकता है और हनुमान चालीसा को लेकर हंगामा हो सकता है दरसल में ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि महरास्ट में हनुमान चाली सापर जो फिर से बुल्डोजर फिर से जो हो सकता है बवाल वो इसलिए क्योंकि नाकूर में राना दम पती और NCP जो है वो पाठ करने वाले हैं और हम सब ये चीज बाखुबी तरीके से जान रहे हैं कि किस तरीके से कोट के साथ साथ जो है बुल्डोजर चलने के लिए किस तरह से उन पर नोटीस दिये गए हैं आईए पहले पूरे मामले को समझाते हैं आपको कि क्या है किस तरह से बबाल होगा फिर बुल्डुलेर कैसे चल सकता है इसको हम लोग ध्यान देते हैं दरसल महरास्ट के अमरावती से सानसद नमरीत राना और पति रवी राना आज रामनगर के पुरुसीद मंदिर में हनुमान 40 का पार्ठ आर्दि करेंगे वहीं पुलिस नहीं इन्सेपी को भी इसी जगह पर हनुमान 40 का पार्ठ करने की अनुमती दी है हलाकि राना दंपती से पहले NCP को समय दिया गया है आपको बता दें राना दंपती ने एरपोर्ट से लेकर रामनगर तक बाई के रैली की अनुमती मांगे थी जिसे पूलिस बिभाग ने ठुकरा दिया वहीं हनुमान 40 के लिए शर्तों के साथ अनुमती दी गई है बताया जा रहा है कि परीसर के अंदर मंजूरी की जरुवत नहीं होती लेकिन बाहर समर्थकों समेट लोगों की भीर पर पावंदी लगाई गई है वहीं शर्त ये भी कहा गया है कि अगर किसी परकार की कोई अनूचित घटना होती है तो उसके लिए राना दंपती की जिम्बेदार होंगे आपको ये बताते चले हैं कि राना दंपती और एंसीपी के भी चल रहा ये बिवाद आज आमने सामने होती देखेगा वहीं पुलिस कमिशिनर ने साफ कर दिया है कि दोनों में से किसी को लाउड स्पीकर का इस्तेमाल करने के नुमती नहीं दी जाएगी वहीं शुक्रवार मीडिया से बात करते हुए इनसीपी शहर एकाई अध्यक्ष दिनेश्वर्व पेठे नहीं कहा कि करीब एक हजार करेकरता बारा बजे के करीब रामनगर के मंदीर पर इकठा होंगे और हनुमान चालीसी समेत रमाइन और सुन्दर कांड का पाठ करेंगे उन्हें उन्होंने राना दमपती को चालींज देते हुए ये भी कहा कि बीना किताब के हनुमान चालीसा का पाठ करके दिखाए हैं आपको ये बताते चलें कि इससे पहले और बबजब वीते दीनों राना दमपती ने दिल्ली के कहा प्लेस स्तीत हनुमान मंदिर में महा आरती की थी राना दमपती को इसका बहुभी एहसास था कि दिल्ली में महरास्थ जैसा जो खीम नहीं है वरना मुंबई में उद्दब ठाकरे को ललकारने के बाद तो उन्हें जेल जाना परा था जेल से छुटने के बाद नमरीत राना अ गुलोजर चल सकता है अब देखना यह होगा कि बार-बार जो है धमकियों के बाद भी निर्देशों के बाद भी उन्हें कोई फट नहीं पर देखते हैं कि आज का दिन कैसा रहता है और वाकई में जो नूडिस मिल लेंके उनके घर पर बुलोजर चलेगा या नहीं झाल